सुप्रभात बच्चों इस वीडियो में आज हम आपको आपकी संस्क्रिक पुस्तक धी महिएगी नवमां पाठ उत्तम भुर्ष का वाचंगर पाठ समझा रहे हैं उत्तम पुरुष का प्रयोग हम लोग कब करते हैं जहां वक्ता स्वयम अपने बारे में कुछ रहता है वहां पर हम उत्तम पुरुष का प्रयोग करते हैं इस पाथ में हम लोग पढ़ेंगे उत्तम पुरुश के करतापद और करियापद इसके पहले पाठ हमें पाठ साथ और पाठ आठ पाठ साथ में हमने बढ़ा है प्रथम पुरुष और पाठ आठ में हमने बढ़ा है मध्धा पुरुष आए जानते हैं पुरुष क्या होते हैं पुरुष जहां वक्ता किसी अन्य वक्ति के बारे में बाग करता है करते हैं और जहां वक्ता किसी दूसरे व्यक्ति के साथ बात करता है वहां हम मर्ध्यम पुरुष का प्रियोग करते हैं और जहां वक्ता स्वयम अपने बारे में कुछ कहता है वहां हम उत्तम पुरुष का प्रियोग करते हैं आज हम लोग इसी उत्तम पुरुष के बारे में पुर्जानकारी राप्त करेंगे नम्म बन कर्थम पुरश के कर्था पर्थ क्या पुते हैं? एक बचन में सभ और सा सा का मेनिंग वह है पुले और सा का मेनिंग भी वह है इसले दीवचन में तव और ते तव का मेनिंग है वेदो पुलेंग और ते का मेनिंग भी है वेदो इसलेंग बहुबचन में ते यानि वेशब और ताहा वेशब ते पुलेंग में वेशब है और ताहा इसलेंग में वेशब है दूसरा है हमारा मध्यम पुरुषर से कर्तरी बदानी मध्यम पुरुष के कर्तापत एक बचन में तवम क्या पढ़ेंगे इसे बच्चों ख्यांसे देखिए आधरता व और माहलन्त इसे हम पढ़ेंगे तवम जिसका मीनिंग है तुम दी बचन में युवाम जिसका मीनिंग है तुम सब बच्चों ये चीज़ ध्यांसे सुनें मध्यां पुरुष के कर्ताप में और उत्तम पुरुष के कर्ताप में पुलिंग और किस्त्रिलिंग कर्ता पर समान रूप से प्रयोग किये जाते हैं नमबर त्री उत्तम पुरुशर से करत्री पदाने एक वचना एक वचन में अहम अर्थार मैं दी वचन में आवाम अर्थार ठम दोना और बहु वचन में वयम अर्थार हम सब झाल